हालो यूर्वन कैसो आप लोग जैसा कि आप देख रहे हैं यहां पर एक टॉपिक स्टार्ट करने वाले हम और जैसा कि आपको बता है कि जल्दी इंटरेंस एक्जाम होने वाले नीट के 26 जुलाई जैसा डेट है तो उसके रेगार्डि हम क्या करने 100 अस्तिमाल करने कि कि कैसे किसी भी कृश्चें को स्टेंड में कैसे वकृट कर सकते हैं और बहुत आसान है जो ची हमें पता नहीं होती एक वह बहुत बढ़ा को प्रक्शाव फ्रक्श्ट में कैसे किसी गंपाउंड को रिजोन गष्ट य मैं बताता हूँ एक आपको किताब प्रिफर करता हूँ कि अगर जो लोग नीट का या जेए का डबली का एक्जाम देने वाले वह एमेस चोहान जैसी बुक अरणी केमेस्टी बेस्ट बुक है आप उसको इसको इस्तेमाल किजिए उसका इस्ति यूज करिए और आपका कॉंस आप चूज को सबसे बेस कंपाउंड होता है बेंजीन दुनिया में सब लोग जानते हैं बेंजीन का स्ट्रेसर ऐसा कुछ होता है ऐसे बना होता है घर जैसा ऐसे पाइबॉंड होते है ठीक है अब आपको पूछा जाता है कि नंबर आप रिजुनेटिक इस्ते बेंजीन क बीस मिन जाएगा तो दस से दस मिन जितना लगेगा अब उसके बाद गलत हो जाए तो उसका कोन इस पूंस बोलोगा ठीक है तो ऐसा नहीं करना है अपने को हमने को स्टकर से सीखना है कैसे जल्दी से हम क्या करते हैं नंबर आप रिजिनेटिक इसके ड्राव कर सकते हैं मै इसको वर्टिकल लाइन बोलते है इसको और जेंटल लाइन बोलते है ठीक है एक से याइज इस अब को बता होगा कितने वर्टिकल बोहने हैं दो हाओ मैंने से रिजुनेटिक स्टेटिक ड्राव होंगे कोई दिमाग लगाने की जूरूत नहीं थी नंबर आप लिजुनेटिक स्टेटिक आप क्या कर सकते हो ड्राव कर सकते हो देख अगला बूश्यों हुष ने नैप्थिलीग मालो में नेप्थिलीग कपाउंड यहां पre एक नैप्थिलीग नेपना बहुत ही फेमस कंपाउंड आप जानते हो दो बेंजीन सिस्टम को आपस में कर तो naphthalene बन जाता है ठीक है this one क्या कितने नंबर आफ रिजिया बन आप तर वेडिकलबॉंट क्या काउंट करना एक वर्टिकल गजिया एक वर्टिकल दो वर्टिकल तीन वर्टिकल कितने रिजिया एंड कोई कमा लगाने की जीजिए जबर जुरूरुत नहीं है कुछेन की बात कर लेते हैं माली जे मैंने एंथरसीन द्रोग किया एंथरसीन राइट माला मैंने एक कंपाउट किया एंथरसीन बाइट देख नाहीं तो आप को क्या करना है सार आपने एक ही चीच सिखाई है कि कि लंबर आफ बढन करने कहा है ठीक है वन च्यू थ्री फोर हमने रेजिन अंगे रिग्स टो पूरा हो गया ठिक है आप इसके रिजोंगे अहीं की चोंगे महाँ बैठ बांट कर लो जो वर्टिकल्र सिंग्म बोन आंगे वही आपका क्या होजाएगा क्यों से compound कि आप ना कर पाऊ ठीक है मैं एक compound बनाने चल ला हूँ बेंजाएंथ्रासीन राइट नौ यह देखते नहीं ध्यान से कैसे बनता है ठीक है बेंजाएंथ्रासीन compound है इसके number of resonating structure आपको आप इसको खीच पाओगे किया वहां बैठ कि आप रिजोनेंटिंग इसके डोगे ठीक है लेकिन यहाँ पर यह ने एक ही ट्रिक बताया कि आप number बंगल और ऊपर ल्ट कहाँ जुन करना है किसी बाइच से करना वा इاح एह वह दो अपर कंपाॉंड ओंप से है एक ल डू खेयए मालज जि निकस्ट कर देता हो इप लिए झीमन मगलज्य मैनथ इसक्रों नेक्क आफिकर निटाक है थे अल्टरनेट होते हैं, this one, this one, ठीके, बेंजो पैरिंट रो होगी है, ऐसा है कोई compound है, अब मैंने बोला कि, how many resonating structure can we draw, कैसे करोंगे, कैसे करेंगे इस काम पाऊगे, आप resonance कीचोंगे, resonance कीचोंगे बैठके, resonance कीची नहीं पाऊगे, ठीके, तो करना इस से पेले याले काभी, आप यह था था तो कुछन पूछता है, कि जो इससे पेले वाले काभी यह था यह था तो कुछन पूछता, पता है, कि जो इससे पेले वाले जो कुछन बनाया था मैने, इस compound is known as a benzyantrasine and benzopyrene, how many resonating structure will be equal, ऐसे दो compound, तीन बोल देगा, कि इनके रिजुनेटिक इससे किने है, आप्सन में लिख सकता है, 6, 4, D option कैसे लिख सकता है, 6, 5, C option कैसे लिख सकता है, 4, 4, D option क्या लिख सकता है, 6, 6, लो, option बन के तायर होगे, कोईशन में ready ही था, बोल पे लिख सकता है, बन गया structure, यह तीनों तो गलत हो गया, 6 and 6, दोनों के रिजुनेटिक इससे कितने होगे इसके, 6, एक अगेन structure में दूसरा दोकर देता हूं, ठीक है, इस question को ध्यान से देखो, तो कैसे, इसके रिजुनेटिक इस्ट्रेक्चर आएंगे, वो भी आप ध्यान से देखिए यहां पे, अगला एक compound है आपके पास, डाइ-benzo-anthracene, क right now is there, ठीक है, this one, यह question है, यह ऐसा, ऐसा कुछ बना के लिखा हो है, हमें नहीं पता, हमें नहीं पता है कि structure क्या है, क्या है, लेकिन कैसा है, मुझे नहीं पता, डाइ-benzo-anthracene बोलते है, ऐसा कुछ नाम है, ठीक है, ठीक है, ठीक है, नाम रहन दो, करना क्या है, number of resonating structure, हम आपको करना क्या है, number of sigma bond count करने है, number of vertical sigma bond, एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, हाट, how many resonating structure will be draw, 8, कितने आएंगे number of resonance के, 8 आएंगे in total, आप vertical sigma bond count कर लो, और number of resonating structure approximated कितने आएंगे, इसके पूरे 8 आएंगे, इस तरह से आप number of resonating structure किसी भी compound का खी सकते हो, एक बेंजीन हो गया, आपके पास, नेप्थिलीन हो गया, ठीक है, आप एक फिनेंथ्रीन नाम का compound है, लास्ट उसका भी मैं draw कर देता हो, फिनेंथ्रीन, ठीक है, तो इस तरह से आपको vertical से कुछ समाजने की जरूरत नहीं है, vertical sigma bond count करना है, number of resonating structure अपने आप पता चल जाएंग ठीक है, और next one, ठीक है, फिन तरीन, how many resonating structure is draw, sir, 1, 2, 3, 4, 5, 5, कितने, 5, क्या क्या हमने, 1 vertical, 2 vertical, 3 vertical, 4 vertical, 5 vertical, 5 vertical, 5 vertical, sigma bond, any 5 resonating structure, ठीक है, within a fraction of second में आपने इसको क्या गिया, खतम गर दिया, आचुके है कुष्चेन है, MS Chauhan की कुष्चेन है, best book है, आप उसको पर्चेज कर ल एक वर्टिकल, वर्टिकल करना आना चाहिए, यह सिंपल सी चीज है, वर्टिकल, जो सिंगल, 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 ऐसे लाइन इक खड़ी होती है, उनी को count करना होता है, तो इस तरह से आप आसानी से बता सकते हो, कि number of resonating, कैसे calculate करते है, number of resonating, number of resonating, vertical sigma bond of counter, तुरूंत आपका compound है, अब सिसे में heteroatum की बात कर लेता हूं, that is this one, furan, furan compound आपने सुना होगा, स्यारे structure में draw कर देता हूं, thyophen, यह भी structure आपने सुना होगा, देखा ही होगा, नहीं देखा होगा तो देख लीजिएगा, next one pyrrole, ठीक है, pyrrole यह compound है, next one pyridine, ठीक है, इसका भी देख लेते देखने में, nitrogen बिचारे के पास एक ही lone pair है, उसी जिखुस है, यहां भी एक ही lone pair है, ठीक है, draw कर दिया मैंने, that is a furan, इसका नाम है furan, ठीक है, इसका नाम है thaiophen, this one pyrrole, ठीक है, यह क्या है, pyridine, यह क्या है, pyridine, राइट, सर इस तरह के compound अगर आ जाए, तो क्या इसमे काउसी condition होती है, how to check the stability of resonating compound, ठीक है, next video में फिर से में बनाने वाला हो, इसी की stability पे, advanced level पे, तो वहां पे आपको पता चल जाएगा, तो इसमें कुछ नहीं करना है, आपको, यह जो lone pair होता है, lone pair, जो हस्ते वह दिखाए दे रहे, यह lone pair क्या है, participate करते है, participate का मतलब होता है किसके साथ, जब हाथ मिलाएगा, बाजवाला, पाई बाउन, पाई बाउन के साथ घूमने चले जाएगा, ठीक है, जैसे कि यह lone pair है, single bond है, पाई बाउन है, तो synchronization आसानी से होगा, resonating condition फुल्फिल हो रही है, तो बहुत आसानी साथ यह क्या करेंगा, resonance कर जाएगा, तो य यह corner थे, corner समझते हो, यह corner लिए हो, यह corner लिए हो, यह corner, मैंने उनको count कर लिया, total कितने है, 4 corner और एक lone pair, total कितने हुए 5, how many resonating structure is there, 5, यहां पे कितने, यहां भी उतने है, 5, दिखा आपको, दिख गया मुझे तो, यहां कितने, यहां भी उतने है, 5, मुझे, दिखा हाँ, 5 5, कैसे बता किया, sir, एक lone pair, number of corners, एक lone pair, number of corners, यहां पे कितने resonating structure है, sir, 2, क्यों, ऐसा, इसलिए, कि यह nitrogen का lone pair, जो है, यह plane में नहीं होते है, plane से बाहर होते है, actually, और यह nitrogen का lone pair, इसमें participate नहीं करता, ring के अंदर participate नहीं करता, इसलिए हम lone pair को नहीं count करेंगे, तो, यह structure को कैस जैसे count करेंगे, sir, benzene जैसे count करेंगे, है तो, प्रीडीन, लेकिन जैसे, benzene में जैसे 2 structure होते है, जैसे benzene में, double up, vertical sigma bound count करते हो, एक, दो, lone pair, sir, participate नहीं करेंगा, out of ring हो जाता है, plane के बाहर होता है, lone pair participate नहीं करता है, यहां बे, ring में, इसलिए, आप number of vertical sigma bound count करो, फॉर्स कितन सब पूछे जा चुके, तो, कैसे calculate करेंगे, यह चाह फंडा, कि simply हम क्या करते है, number of resonating, बहुत आसानी की तरह calculate कर लेते हैं, next one, अगर conjugated system हो, double bond, उसमें resonance हो रहा हो, तो, उसमें कैसे हम calculate करेंगे, ठीके, resonance, चलो, उसकी भी बात कर लेते हैं, within a second, वो भी topic complete हो जाएगा, त चलो, first one, एक structure मेंने लिया, this one, या फिर ये, ठीक है, आप कुछ भी ले सकते, this one, ठीक है, ये दो structure बने हुए, आपको बताना है, कि कितने resonating structure actually draw होंगे, बहुत आसान है, ठीक है, यहाँ पे, एक conjugated system है, यहाँ पे, एक conjugation है, that is, this one, conjugation होदा है, यहाँ पे, that is, one pi bond है, that is, एक pi bond काउंझा मेंसा, double bond का एक ही pi bond, पार्टिसिपेट करता है, bonding में, एक pi bond काउंझा करेंगे, एक extra एड़ करेंगे, ठीक है, ये चीज़, short-cut है, एक πیں बर्स झारेंगे सपीडि़ांडी तो कितने रिजनेकिने आज ऊवाँगे सपाइक डिश्टक्षक्स twenty तो जनू ड़ा होंगे सेट इसके एक पाइ एक इसक भाइवानदा करेंगे 2, okay? तो कितने regionality structure होगा, 2, I won't use the resonance, okay? उतना time नहीं मैं पास कि मैं आपका resonance खीच के दिखाऊँ, यहाँ पे मैं क्यों यह बताना चाहता हूं, कि कैसे within a fraction of second में, कैसे आप calculate करेंगे, किसी भी conjugate system का resonance कैसे calculate करेंगे, okay? मालो यह मैंने system रोगिया, यह compound है कोई ठीक है पता नहीं कहुंसा है आमें नहीं पता ठीक है ऐसा कुछ है Conjugated system है तो कैसे निकालेंगे इसका number of resonating structure तो Conjugated system में number of five on count हो resonance होना चाहिए नहीं system Conjugated है यह नहीं कि isolate system में आप isolate system मना दे हो इसमें Conjugation ही नहीं होता double bond sigma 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 double bond that is not a Conjugation goes right now right तो यह Conjugated system में हां sir Conjugation double bond single double bond single double bond single double bond charge ठीक है single bond plus charge वज़ा seismic Conjugation आ गया तो कितने number of five bond है एक दो तीन चाहर चाहर है और बाजुमी क्या लगा हो प्लस मनलब एक श्टा लगाते ठीक है वो प्लस कानी काउन करते 4 प्लस 1 कितने हो गए 5 यानि कितने resonating structure रोंगे इसके 5 किसी को अब तकलीब नहीं होनी चाहिए next question ठीक है आपको क्या करना है number of five bond आप अमने मर्जी से question बना सकते हो कोई ऐसा नहीं है कि जो मैं question बना हो वही आप उसी system के आप रिजिए इसक्टर कीचो कोई भी आप अपने मर्जी से रोग कर सकते हो सर मालो की double bond आपने लगा है बात सही है अब मालो मैंने हां triple bond लगा है वो भी बहुत अच्छी बात है आपने कम सक्कम इतना सोचा तो सही कि triple bond भी आ सकता है ठीक है मैंने लगा दिया ठीक है कांजुगेटर सिस्टम में बिल्कुल कांजुगेटर है जब भी कभी triple bond आए तो उसके किवल एक ही पाई काउंट होते हैं कितने काउंट होते हैं एक पाई बाके इस फिस्टम होई पुराना जैसे यह है उए यह है वैसे ही होगा एक फाइब दो पाई एक इस पने जोड़ देंगे टो 1 प्लस 1 फ्लस 1 टोटल कितना होता है मैंटमेटिक सानी थृट होता है कैसी होता है पता नहीं वट यहां का पई बॉन यहां का पाई ऑन और धिस तेसी तरह से हम किसी भी compound का resonating structure कर सकते हैं बहुत आसान है बेद आता दिया फिवरान हैं वह भी मैं बता दिया एंड इस तरह के यहां से भी कुश्यन बनते हैं कितने रिजुनेटिंटिंग रो होते हैं वह भी बता दिया आपको किस तरह से कैसे करते हैं ठीक है तो अगर ट्रिपल बॉंड आ जाए तो आप एक पाई काउन करें और अदर्वाइस अगर डबल बॉंड है तो आप उसमें एक पाई हमेशा क हो जाएंगे ठीक है यह तो रहा हाईडोकारबन की बात नेक्स्ट वीडियो में यह बताने वाले कि कोई जो इन और्गी कंपाउंड आ जाए तो उनका उनके नमबर आफ रिजुनेंटिंट इस यह कोश्यन होता है और दूसरा में विदिन फ्रेक्सिंट में आपको बाउं बताने वाला प्रस्ट करता है निंशिन करते नौश्य करते है विदिन फ्रेक्शंब्स कि इन का निकालते वह भी और चार Gilbert को विदिन फ्रैक्षिन आप सेकंड में आसानी वाला एक बार दो बार तीन बार चार बर आप इसको देखिए उसके बाद आप इसको पेपर नोट बुक में कॉपी में लेकर लिखना सुरू के स्टार्ट करी मेमराइस करिए प्रैक्टिस करिए अप कंसिस्टेंसी होगी तभी आप इसको सॉल्व कर बाओंगे अधरवाज यह सॉल्व होनी वाला नहीं है अधरवाज आपको लॉंग मेथर बताया जाएगा आप लॉंग मेथर पढ़ते रहेंगे तब भी कुछ नहीं होनी वाला ठीक है क्योंकि हमें फ्रैक्शन आप सेकंड में कुश्चन को सॉल्व यहालग का बाओंग को सॉल्व कर लॉई यहालै वाला शपस कर दो वाला कि क्योंकि लॉई होनी वाला आप लॉई है क्या दोनी दित वाला में उल्वाज बाओंगे ताम 6